Hello friends, कुछ दिन पहले मैंने एक वीडियो इशू की थी जिसका टाइटल था Job Profile of a Stenographer. उस वीडियो को इशू करने का मेरा पर्पज़ ये था क्योंकि कुछ मेरे पास लोगों की रिक्वेस्ट आई थी कि जब हम, उनकी क्वेरी भी थी कि जब हम ज्वाइन करते हैं एज ए Stenographer तो क्या हम जॉब कर पाएंगे, तो उनके माइंड में कुछ apprehensions थी, तो इसलिए मैंने वो वीडियो इशू की थी और उसमें जो बेसिक ड्यूटीज़ इनिशियली जो दी जाती हैं उनके बारे में मैंने अपने ओपिनियन दिया था, अपने व्यूज़ शेयर किए थे मैंने। और इस वीडियो में मैं आपसे शेयर करूंगा अपने व्यूज़ कि what are the qualities needed for a Stenographer to grow in this field. तो Stenography में जैसे आप जानते हैं Stenographer डी ग्रेड होता है, सी होता है, बी, बी होता है, उसको पर्सनल असिस्टेंट भी कहते हैं, फिर उसके बाद Private Secretary होता है या उससे ऊपर भी हो सकता है। तो इसमें ग्रो करने के लिए हमें क्या-क्या Qualities होनी चाहिए, उस Qualities के बारे में शेयर करने से पहले हमें अंडरस्टैंड करना है कि Stenographer का, बेसिक Stenographer का रोल क्या होता है। The primary role of a Stenographer, PA, Private Secretary is to render secretarial assistance to his superior. जो भी, जिसके साथ भी हम पोस्ट किए जाते हैं, जिस, जो भी बॉस होता है हमारा, जो भी superior होता है, उसको secretarial assistant देना, जिसमें Stenography की भी असिस्टेंस होती है mainly, and performing such other activities और duties as may be required in managing the office of his superior in discharging his duties efficiently. अब जो हमारा superior है, जो हमारा बॉस है, उसकी जो जो duties होती हैं उसमें हम कितना उसको हेल्प कर सकते हैं अच्छी तरह मैनेज करने में, in addition to secretarial assistance, वो सब हमारी duties में इंक्लूडेड होता है। तो जो extent और नेचर होती है duties की, वो डिपेंड करती है कि आप किस लेवल के officer के साथ अटैच किए जाते हैं और उसकी क्या, उसका लेवल क्या है और उसकी expectations क्या हैं। ठीक है, जब भी एक Stenographer फ्रेश जो ग्रेड डी में होता है, इनिशियली उसकी जो पोस्टिंग होती है तो अंडर सेक्रेटरी या इक्विवेलेंट लेवल के साथ होती है, और जो सी में करेगा तो उसकी he is posted with senior और मिडिल level officer, तो उसको पर्सनल असिस्टेंट भी बोला जाता है। सिमिलरली जो Private Secretary या Senior Private Secretary होते हैं, they are posted with very senior level officers. तो क्योंकि जो बहुत ज़्यादा सीनियर officer होते हैं उनका जो वर्क एरिया या ड्यूटी का एरिया होता है वो काफ़ी बढ़ जाता है, छोटे लेवल के हिसाब से कम होता है। जैसे जैसे बड़े लेवल के साथ आप पोस्ट होते हैं तो उनका वर्क एरिया भी बढ़ जाता है और जो उनका रिपोर्टिंग स्टाफ होता है आगे वो भी नंबर बढ़ जाता है और रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी ज़्यादा होती हैं। तो नेचुरली जिस हिसाब से हम जिस officer को असिस्ट कर रहे हैं उस हिसाब से हमारे भी रोल चेंज हो जाता है और expectations भी हमारे से चेंज हो जाती हैं। और Stenographer जितना हायर ग्रो करता है अपने लेवल में, उस हिसाब से उसकी नेचर ऑफ ड्यूटीज़ और responsibilities in addition to secretarial assistance change होती रहती हैं। तो इसको समअप करने के लिए हम कह सकते हैं कि role of Stenographer changes with his promotion as PA Private Secretary and posting with a senior officer. तो जितनी जल्दी एक Stenographer Qualities को जो भी ग्रो करने के लिए चाहिए, जितनी जल्दी उसको एक्वायर करेगा उसके अपने लिए बेटर रहता है, अपने सर्वाइवल के लिए और अपनी ग्रोथ के लिए। तो मैं फॉलोइंग जो अभी आपके साथ व्यूज़ शेयर करने जा रहा हूँ, उसमें मैं Qualities जो एक Stenographer में होनी चाहिए to cope up with the kind of responsibilities और expectations और ग्रो करने के लिए Stenography field में, वो मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ। मुझे उम्मीद है कि आ, मेरे व्यूज़ जो हैं आपको जो शुरू कर रहे हैं कैरियर उनको भी हेल्प करेंगे, जिन्होंने अभी कैरियर शुरू करना है, या जो लोग पहले जॉब में हैं Stenography में और सीनियर पोजीशंस के लिए कर रहे हैं तो उनको भी हेल्प करेंगे। तो फर्स्ट पॉइंट है फ्लॉलेस ट्रांसक्रिप्शन। जैसा कि हम जानते हैं कि प्राइमरी जॉब जो है Stenographer की वो क्या है, डिक्टेशंस लेना अपने officer से जिसके बाद भी आप posted हैं, और डिक्टेशंस लेके उनको ट्रांसक्राइब करके मैटर को देना, और जितना फ्लॉलेस होगा, जितना उसमें कमी मतलब कोई गलती नहीं होगी, उतना उसको भी अच्छा लगेगा और हमें भी अच्छा लगेगा। The earlier we are able to understand the accent, flow of dictation, form of communication, जो हमारे बॉस है उसकी uh, क्या एक्सेंट है, क्या उसकी फ्लो है डिक्टेशन का, कितनी स्पीड पे देते हैं, कम्युनिकेशंस किस तरह की होती हैं, लेटर है, मेमोरेंडम है, नोटिस है, और जितनी जल्दी हम इन चीज़ों को समझेंगे उतना हमारे लिए अच्छा होगा और हम प्रॉपरली डिलीवर कर सकेंगे और उनकी अपने बॉस की रिक्वायरमेंट के साथ अपने आप को अलाइन कर सकेंगे। Flawless transcription means no without mistake, ये सब सभी ऑफिसर्स उम्मीद करते हैं क्योंकि इसमें उनका भी टाइम बचता है, उनकी एनर्जी सेव होती है, और जितनी हमारी वोकेबलरी अच्छी होगी, जितना हम अच्छा डिलीवर कर पाएंगे, उतना उनको भी अच्छा लगेगा और हमारे लिए भी वो अच्छा रहेगा।
एक Stenographer को जब कोई डिक्टेशन दी जाती है तो जितना वो उसको अच्छा करके देगा, उसकी नेचुरली उसकी इमेज शुरू से ही उस हिसाब से बन जाती है। और जो कॉन्फिडेंस होता है superior का, बॉस का, वो भी उसमें शुरू हो जाता है बनना। और जिस केस में person is attach with very senior officer तो आपको कभी कभी इंडिपेंडेंस कॉरस्पॉन्डेंस भी करनी पड़ती है ता, ताकि छोटे छोटे लेटर्स जो हैं उनका आप खुद ही डिस्पोज ऑफ कर दें, एक्नॉलेजमेंट देना है या छोटा और कोई ऐसा छोटे लेटर्स जो हैं वो आप करके दे सकते हैं। और अगर आपकी टाइपिंग बहुत अच्छी है, if you have good punctuation, good vocabulary, knowledge of the language, तो इन सब का जो है हम यूज़ कर सकते हैं फ्रॉम टाइम टू टाइम जब भी हमें ज़रूरत पड़े। और जितनी जल्दी हम इन चीज़ों को एक्वायर करना शुरू करेंगे, और इंक्लूडिंग ग्रामर भी है, जितना हम जल्दी एक्वायर करेंगे उतना हम अच्छा बेटर अपनी आउटपुट दे सकेंगे और उतना ही हमारा ओवरऑल डेवलपमेंट होगा और हमारी ग्रोथ में हेल्प करेगा। सेकेंड पॉइंट इज़ रेगुलरिटी. ये तो हमें मालूम है कि जो भी officer है जिस भी लेवल पर है वो अपने काम के लिए अकाउंटेबल होता है और जो भी उसको duties दी जाती हैं वो उसको परफॉर्म करनी होती है। और जो Stenographer सेक्रेटरी जो उसके साथ अटैच्ड है उसको सेक्रेटेरियल और जो भी वर्क और असाइन किया जाए वो Stenographer उसको करके देना है। और क्योंकि ऑफिसर्स रेगुलर होते हैं अपने काम अटेंड करने में, तो वो एक्सपेक्ट करते हैं कि उनके साथ जो भी लोग अटैच्ड हैं वो भी अटेंडेंस में रेगुलर रहें, ताकि उनको अपनी ड्यूटी efficiently करना आसान हो जाए। जब कोई भी officer उसका अगर कोई PA है जो एबसेंट है तो नेचुरली उसके काम को अफेक्ट करता है और कोई भी officer पसंद नहीं करता कि मैं ऑफिस में जाऊं और मेरे को सेक्रेटेरियल हेल्प ना मिले, तो नेचुरली वो कैसे डिलीवर करेगा अपनी duties को। So being in regular in office is very important, especially for a secretary, seeing the nature of his duties. Supposing एक officer है जिस जो एक स्टाफ मैनेज कर रहा है, उसने कोई इंस्ट्रक्शंस इशू करनी है, कुछ भी करना है, तो he is not able to perform his duties because his secretary is not there. So since we are attached to an officer, तो रेगुलरिटी जो है हमारी वो भी एक uh, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है। नेक्स्ट पॉइंट इज़ पंक्चुअलिटी. अब आप इसको चाहे Qualities कहें, चाहे रिक्वायरमेंट्स कहें, expectations कहें, सभी officer अपने सेक्रेटरी से उम्मीद करते हैं कि वो पंक्चुअल हों, रेगुलर तो हों ही लेकिन पंक्चुअल हों।
Though being punctual is a duty of uh, every employee on his own, but if the officer with whom one is posted is used is coming to office very early and stays back after the normal working hours, तो वो उम्मीद करता है कि मेरे साथ जो अटैच्ड है वो भी जल्दी आए और जब तक मैं ऑफिस में हूँ तब तक वो वहीं पर रहे, ताकि मुझे जो भी काम हो वो मेरे मुझे हेल्प के लिए होना चाहिए। तो this is more frequently required by very senior officers who are uh, no doubt very dedicated also and lot of uh, and have lot of responsibilities, lot of duties to perform. So punctuality is another requirement, I would say, for a stenographer to grow. जिन केसेस में एक Stenographer या सेक्रेटरी बहुत अच्छा डिलीवर करता है, सभी मतलब efficiently डिलीवर करता है सभी चीज़ें, उसमें नेचुरली उसका superior भी उसके ऊपर डिपेंडेंट हो जाता है और वहाँ पर जो है पंक्चुअलिटी और इम्पॉर्टेंट हो जाती है। और नेचुरली अगर आप पंक्चुअल हैं, बॉस को उस हिसाब से इफ़ेक्टिव सर्विसेज दे रहे हैं, वैल्यूएबल वैल्यू एडिशन कर रहे हैं उसके काम में, तो all this helps in getting good appraisal and improving the chances of further growth in the career also. Now, uh, since there are many points to be shared, बहुत सी अभी ऐसी चीज़ें हैं, रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ कहूँ, Qualities कहूँ, expectations कहूँ, तो मैं इनसे डील करूँगा आपसे इन नेक्स्ट वीडियो में, इन पार्ट्स करता रहूँगा वीकेंड्स पर। ये पहला पार्ट है जो मैं आज रिलीज़ कर रहा हूँ और मुझे उम्मीद है कि आपको ये कंटेंट्स इसके यूज़फुल लगे होंगे। अगर आपको ठीक अच्छे लगे हों तो प्लीज़ लाइक करिए, शेयर करिए और अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया हो तो सब्सक्राइब करिए। All the best to all of you. Thanks thanks.